नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का सवाल है। Question says two similar thin equiconvex lenses of focal length f each are kept coaxially in contact with each other such that the focal length of the combination is f1. When the space between the two lenses is filled with glycerine which has the same refractive index, uh, mu is equal to 1.5 as that of glass, then the equivalent focal length is f2। और हमें बताना है एफ वन एफ टू का रेशियो क्या होगा ना। सवाल सिंपल है, मैं आपको इसकी पूरी थ्योरी समझाता हूँ यहाँ पे। तो, अ, इसको ऐसे देखिए कि मान लीजिए ये आपका एक लेंस है और इसका ये रेडियस are, ये वाला रेडियस भी आर है। तो इस केस में हम कह सकते हैं इसकी जो आप अपना अगर लेंस मेकर फॉर्मूला यूज़ करें, इसको हम लिखेंगे one by F will be equal to mu minus one, one by R one minus one by R two, ठीक है। सो इसमें वैल्यू अपनी डाल के एफ विल की will be equal to, now इस केस में एक्सप्लिसिटली हमें म्यू की वैल्यू नहीं दी है, पर ये जो लाइन है which has the same refractive index 1.5 as that of glass, इस लाइन से हम अज्यूम कर सकते हैं कि इसका भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है आपका 1.5 है, और तो इसकी वैल्यू हो जाएगी three by two minus one multiplied by one by R minus one by minus R. तो यानी कि जो आपका एक लेंस है उसकी फोकल लेंथ आ गई, this will be equal to one by R, ये आपकी कॉम्बिनेशन हो जाएगी, ऑलराइट, सॉरी ये आपकी फोकल लेंथ हो जाएगी। नाउ हमने क्या किया, उसके बाद आपका एक कॉम्बिनेशन बनाया जिसमें दो लेंस ऐसे रखे, ठीक है। तो ये एक लेंस आपका ऐसे है, दूसरा लेंस आपका ऐसे है, और इसकी फोकल लेंथ आपकी एफ है, इसकी फोकल लेंथ एफ है। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन आएगा उस कॉम्बिनेशन की जब हम फोकल लेंथ की बात करेंगे, वन बाय एफ वन जो है आपका that will be equal to one by F plus one by F, ये आपकी, आ, इसकी वैल्यू होएगी। So this will be equal to, uh, two by R, which implies आपके एफ वन की जो वैल्यू है वो हो गई आर बाई टू। तो ये आपकी पहली क्वेश्चन बन गई। नाउ अब हमने क्या किया इस केस में, यहाँ पे थर्ड केस जो है अपना, थर्ड केस एज इन इसके बाद जो सिचुएशन है अपनी, हमने यहाँ पे एक मटेरियल भर दिया ग्लिसरीन का। तो आपका सिनेरियो कुछ ऐसा बन गया कि ये एक आपका लेंस है, ये दूसरा आपका लेंस है, और इसके बीच में आपने ग्लिसरीन भर दिया जिसका सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, आ, ये वाला। तो ये वाला आपका तीसरा लेंस आ गया। तो इस केस में अगर हम बात करेंगे तो इस वाले केस में आपकी जो फोकल लेंथ इस वाले की होएगी वो F will be equal to minus one by R हो जाएगी, बिकॉज बाकी सारी चीज़ें सेम रहेंगी आपकी। आ, ये कॉन्वेक्स की जगह अब कॉन्केव आपका वो, आ, लेंस बन गया है। तो यहाँ जो आपका वन बाई एफ टू आएगा, वन बाई एफ टू जब आप लिखेंगे तो अब इन तीनों के कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ आएगा वो उसकी वैल्यू आएगी one by F minus one by F, या इसको ऐसे लिख सकते हैं, दिस विल बी इक्वल टू, चलो पूरा ऐसे लिख लेते हैं, वन बाई एफ इसका minus one by F plus one by F. तो ये आपका वन बाई एफ टू जो है उसकी वैल्यू हो गई one by F, which implies F की वैल्यू हो जाएगी आपकी आर। सो अगर हम बात करें F one, divided by F two के रेशो की, आपकी इक्वेशन 2 बन गई। सो इन दोनों के रेशो की अगर बात करें तो वो वन इस टू टू का रेशो आ जाएगा। हेंस, uh, हम ये कह सकते हैं कि आपका option C one is to two would be the right answer.